नमस्कार दोस्तों Every News आज आपके नहीं लेकर रहा है युरा सिंग से रिलेटिव एक ब्रेकिंग नियूस दोस्तों जैसे कि आप सब लोग जानते हैं आज जो भारत और आस्ट्रेलिया के बीच मैच हुआ था फाइनल मैच था पांच वंडे की स्रीज का जिसमें दो आस्ट्रेलिया ने जीते थे और दो भारत ने और आज जो फाइनल था उसमें भारत बुरी तने हार गया और भारत की हार की वज़ाय कहीं न कहीं उसका मिडिल ओर्डर बना क्योंकि जो भारत के टॉप ओर्डर के दस्ट्मेन थे वह अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो सारी जिम्मेदारी जो थी मिडिल ओर्डर परा थे सबसे हाइस रन जो थे वो रोई शर्मा ने बनाए उन्होंने और उसके बाद जो थे किदार जादब ने बनाए रहे लेकिन क सबसे जादा कमी लोगों को ख़दी सभी लोगों को सेलेक्टरेक्स को भी या बागी टिम्स को भी कि मिडिल ओर्डर को कहीं भी बात जम नहीं रहे थी क्योंकि जब जब भारत के ओपर के तीन बैट्समेन आउट जल्दी हो जाते हैं तो बारत की टीम है वह उपको लड़ कब में कैंसर था लेकिन उन्हें बात किसी को नहीं बताया थी कि फाइनल मैच करते समय उनके मुझ से ब्रेड भी निकला था लेकिन वो अपनी टीम की ने खिलते रहे और उन्हें बात ली टीम को वर्ल्ड कब जिताया अब दूस्तों ब्रेकिंग म्यूज यह है कि क्योंकि कई एक्स्प्रिमेंट करने के पाद भी भारत का मिडल ओडर नहीं सुधर पाया है और जो सेटल बैट्समें थे जैसे कि हार्दिक पांडिया थे उनको बैक इंज्रीज हो चुकी है लगातार दो बार तो वो टीम से बाहर है और उनका भी लोटना मुश्किल है और इस कंड इन टीम से बहार है बहुत ही शानदार बेटिंग कर रहे हैं वहाँ पर हर मैच में अच्छा स्कूर कर रहे हैं अब चुकि इस स्रीज के बाद जो आस्टीरियस के साथ भारत की स्रीज थी अब सिरिफ आई पील है बीच में और उसके बाद सीधे वर्ड कप है तो आई पील में युवराज सिंग जो है मोमें इनकी से खेल रहे हैं और जैसा कि रोई शर्मा ने बताया है कि वो उनको मिडिल ओर्डर में ही बेटिंग कराएंगे और भारती टीम को भी एक मिडिल ओर्डर का बैट्समेन ही चाहिए तो यह इंडिकेशन समझने की जरूरत है कि उनको म करने में जरा सी बीज़े नहीं रगेगी तर दोस्तों युरा सिंग एसा कडिबाइं याःति सिंग ब jour कि यहीं मरी आप से दुआ है तो धुरू है आई पिर का नहीं करते हैं और युऌना सिंग कि कभी धन्यवार्ट दोस्तों आप को आपका दिन शुक हो